हमारे साथ इस समय है कांग्रेस पार्टी के spokesperson professor Gaurav Vallabh ji. Sir, power crisis की ओर कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ दिख रहा है देश, क्योंकि कहा जा रहा है कि कोयले की शॉर्टेज हो गई है।
देखिए, 173 थर्मल पावर प्लांट है देश में, जिसमें से छियानवे, 96 के पास क्रिटिकल लेवल ऑफ कोल है। मतलब आप समझ सकते हैं कि लगभग 60 से 70 प्रतिशत जो पावर प्लांट है उनके पा-, पास जो पर्याप्त कोयला है वो नहीं है। और प्रॉब्लम डिमांड की भी है और सप्लाई की भी है, और सरकार और सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी हाथ पे हाथ धर के बैठी है। डिमांड की, सप्लाई की क्या प्रॉब्लम है कि आपको याद होगा पिछले वर्ष अक्टूबर 2021 में भी ब्लैकआउट हुआ था। तब कहा गया कि भाई कोयला तो है, खदानों में भी कोयला है, कोल इंडिया प्रोडक्शन भी कर रहा है, पर रेलवे की रैक नहीं है। अब वापस अक्टूबर से अप्रैल आ गया, अभी भी वही रोना है कि रैक नहीं है। क्यों रैक नहीं है? क्योंकि सरकार तो व्यस्त है हिजाब, हलाल, 40% कमीशन, इन चीज़ों में व्यस्त है। रेलवे रैक का ऑर्डर देने का उनको समय ही नहीं मिला। तो ये तो हो गई प्रॉब्लम जो कहते हैं supply side problem. Demand side problem, Supriya ji, आपके मोबाइल में, देश के हर व्यक्ति के स्मार्ट मोबाइल में आप अगले 20 दिन का, एक महीने का टेम्परेचर देख सकते हो। पर भारत सरकार के पास ये मोबाइल नहीं है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं कि आगे एक महीने बाद क्या टेम्परेचर आएगा। हमें पता था, आपके, अ, चैनल को पता था, देश के कई अखबारों को पता था, सबने कहा अप्रैल माह इस बार बहुत ज़्यादा गर्म होगा, मार्च में ही गर्मी चालू हो जाएगी। पर भारत सरकार कह रही है कि मार्च में गर्मी जल्दी आ गई इसलिए डिमांड ज़्यादा हो गई, तो हम क्या करें। ये भारत सरकार का आर्ग्यूमेंट है कोल शॉर्टेज में। तो डिमांड साइड प्रॉब्लम है, सप्लाई साइड प्रॉब्लम है, और सरकार हिजाब, हलाल, अजान, 40% कमीशन में व्यस्त है। इसलिए आने वाले समय में अगले 1 से 2 महीने में भयंकर पावर शॉर्टेज और ब्लैकआउट्स पूरे देश में देखने को मिलेंगे।
क्या मांग रहेगी आप लोगों की, कांग्रेस पार्टी क्या मांग?
हमारी मांग यह है कि सरकार गवर्नेंस के इश्यूज पे बात करे। कोयले की डिमांड और सप्लाई, देश में कोयला मौजूद है, को-, कोल इंडिया के खजानों के पास कोयला मौजूद है, उनके वेयर हाउस में कोयला मौजूद है, पर पावर प्लांट के पास कोयला मौजूद नहीं। मतलब ये क्लास 8वीं के बच्चे को भी अगर आप इसका मैनेजमेंट दे दो तो वो उससे बेहतर कर लेगा। पर मुझे नहीं पता, ना देश को पता है कि बिजली का मंत्री कौन है, क्योंकि देश में तो दो ही मंत्री है, एक प्रधानमंत्री जी और दूसरे अमित शाह जी। दोनों मिलके बिजली के मंत्री को भी बता दें कौन है, मैं नहीं जानता। हो सकता है कोई बिहार के मंत्री रहे हो, वो भी व्यस्त होंगे, एयर कंडीशन गा-, गाड़ी में बैठे होंगे, क्योंकि उनके पास करने को कुछ होगा नहीं। तो प्रधानमंत्री जी और देश के गृह मंत्री जी आगे आगे आने वाले दो महीने में भयंकर ब्लैकआउट होने की संभावना है। तो तुरंत प्रभाव से जो रेलवे की रैक्स है उसकी, उसका जो, उसको किस तरह से बढ़ाया जा सके ताकि कोयले का जो मूवमेंट है कोयलारी से लेके पावर प्लांट तक वो सुनिश्चित किया जा सके। और नंबर दो कि ये जो स्मार्टफोन जो हमारे पास है, आपके पास तो मौसम विभाग है, उससे पता कर लो कि आगे आने वाले तीन महीने में किस दिन जो टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा। नेचुरली जिस दिन टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा उस दिन पावर की डिमांड ज़्यादा होती है। ये एक मतलब मुझे नहीं लगता इसके लिए कोई नोबेल प्राइज़ की ज़रूरत है।
आपको, आपको लगता है कि आगे पावर कट शॉर्टेज बहुत होने वाली है?
भयंकर अगले दो महीनों में भयंकर पावर शॉर्टेज होने वाली है अगर रेलवे रैक्स को नहीं बढ़ाया गया और यदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कोई प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं किया, ये देखते हुए कि किस दिन क्या टेम्परेचर रहेगा और उस हिसाब से कितनी पावर की डिमांड देश में रहेगी। पर सरकार व्यस्त है दूसरे कामों में, मुझे लगता है उनको इसमें चालीस परसेंट कमीशन नहीं मिला तो इसलिए वो शांत बैठे।
सर, कोविड फिर से दस्तक देने दे रहा है, केसेस दिल्ली में बढ़ते जा रहे हैं और इस बार जो है बच्चे उसकी चपेट में आ सकते हैं। स्कूल खुले हुए हैं, कुछ लोग कह रहे हैं स्कूल बंद कर दो, एग्जाम की दिक्कत है, माँ बाप पूछ रहे हैं क्या किया जाए, बताइए कि आपको क्या कहना है?
भारत सरकार कहाँ है, उसकी क्या नीति है, उसका चौदह साल से कम के बच्चों का वैक्सीनेशन का क्या प्लान है, बारह साल से कम के बच्चों का क्या प्लान है उनका? छोटे-छोटे बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कोविड के केसेस गुड़गांव हो या दिल्ली हो या बेंगलोर हो या देश के अन्य महानगर हो, वहाँ बढ़ते जा रहे हैं। भारत सरकार क्या कर रही है, उनके पास क्या पॉलिसी है? अभी नया एक आ गया कि बूस्टर डोज लगवानी सब एडल्ट्स को भी। क्यों बूस्टर डोज के पैसे क्यों दें, जब आपने बोला कि जब तेल के जो पेट्रोल और डीजल पे जो एक्साइज ड्यूटी है उसका प्रयोग हम कोविड वैक्सीनेशन के लिए कर रहे हैं, तो अब बूस्टर डोज के पैसे दो। बच्चों के वैक्सीनेशन की कोई पॉलिसी नहीं है अंडर ट्वेल्व के बच्चों का। भारत सरकार को ये लग रहा है कि कोविड तो गियो, पर कोविड अभी है, कोविड अपने अलग-अलग अवतार में आता रहेगा। भारत सरकार एक गवर्नेंस के बारे में भी सोचे, देश के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो ये सोचें कि कोविड के बारह से कम बच्चों के वैक्सीनेशन की क्या पॉलिसी है। हम मांग करते हैं कि छोटे बच्चों की वैक्सीनेशन पॉलिसी देश के सामने रखें और निःशुल्क वैक्सीनेशन लगाने का काम कितने दिनों में, क्योंकि अभी डेढ़ साल हो गया वैक्सीनेशन चालू हुए, अभी तक देश के हर एडल्ट को भी दोनों वैक्सीन नहीं लगी है, तो कितने दिनों में वो बच्चों को वैक्सीन लगाने का काम करेंगे? क्योंकि बिना वैक्सीन के बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजना, जब वापस से कोविड देश में एंटर कर चुका है नए म्यूटेंट के साथ, खतरे से खाली नहीं है।
तो ये थे गौरव वल्लभ जी हमसे बात करते हुए कैंपस संजय के साथ में सुप्रिया भारद्वाज, आज तक दिल्ली।